नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Dhananjay Mishra पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम TRE 3.0 re exam final cut off के बारे में चर्चा करेंगे। फाइनल उत्तर कुंजी जारी कर दिया गया है और आप लोग सफलतापूर्वक मिलान कर भी लिए हैं और कितना अंक आपका बन रहा है ये आपको पता चल गया है। तो अब फाइनल कट ऑफ क्या रहने वाली है इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। तो आइए अविलंब चर्चा को प्रारंभ करते हैं। इसमें हम हिंदी, संस्कृत और SST के फाइनल कट ऑफ के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहाँ पर जो आपका कैटेगरी वाइज कट ऑफ रहने वाला है हिंदी, संस्कृत और SST का, तो मैं कैटेगरी वाइज मेल और फीमेल दोनों के लिए बता रहा हूँ। अगर हिंदी का UR mail का बात किया जाए तो हिंदी का जो फाइनल कट ऑफ रहने वाला है TGT के लिए वो 87 से 89 रहने वाला है। संस्कृत के लिए UR का 83 से 86 और SST के लिए 81 से 84। अगर UR female का बात करें हिंदी के लिए तो 84 से 86, संस्कृत के लिए 78 से 80 और SST के लिए 74 से 76। अगर EWS Hindi के लिए बात करें तो 77 से 79, संस्कृत के लिए 71 से 73 और SST के लिए 76 से 78। अगर EWS female के लिए बात करें हिंदी के लिए तो 76 से 78, संस्कृत के लिए 63 से 65 और SST के लिए 70 से 71। अगर बात करें SC mail के लिए हिंदी के लिए तो इसका जो है कि 56 से 58 रहने वाला है, संस्कृत का 40 से 42 रहने वाला है और SST का 64 से 67 रहने वाला है। अगर SC female Hindi का बात करें तो 55 से 57, संस्कृत का 40 से 42 और SST का 58 से 60। अगर ST mail का बात करें तो 45 से 48 हिंदी के लिए और संस्कृत के लिए अगर बात करें ST के लिए तो 55 से 57 और SST के लिए आपका 59 से 60 रहने वाला है। ST female Hindi का बात करें तो 40 से 42, ST female Sanskrit का 40 से 42 और ST female आपका SST का 59 से 60 नंबर रहने वाला है। अब बात करते हैं EBC Hindi के लिए तो मेल के लिए 71 से 73, संस्कृत EBC के लिए 71 से 44, सॉरी 41 से 44 और EBC SST के लिए 75 से 78। EBC female Hindi का बात करें तो 70 से 72, संस्कृत का 40 से 41 और SST का 68 से 70। अगर BC mail का बात करें हिंदी के लिए तो 80 से 82, BC mail Sanskrit 55 से 58, BC mail SST 71 से 73 और BC female अगर बात करें तो आपका जो हिंदी का रहने वाला है 79 से 81, BC female Sanskrit का 54 से 57 और BC female SST का 70 से 72। तो ये आपका जो है कि कट ऑफ रहने वाला है। इसका आप विश्लेषण कर सकते हैं। एक बार इसको पूरा जो है कि समराइज कर दिया गया है, तो चाहे तो आप स्क्रीनशॉट लेकर इसका विश्लेषण कर सकते हैं। इसके दायरे में अगर आपका कट ऑफ बन रहा है तो ये मान के चलिए कि आपका सिलेक्शन लगभग लगभग तय है। और जितना आप लोगों का बन रहा है फाइनल आंसर की से मिलाने के बाद आप लोग कमेंट करके अवश्य बताइएगा। ऐसे ही आप हमारे साथ बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।